हेलो दोस्तों, welcome करता हूं मैं आपको आपके अपने YouTube channel civil engineer FBH में। तो दोस्तों, जो हमारी आज की वीडियो है इसमें हम LAMINAR FLOW के बारे में डिस्कस करेंगे। LAMINAR FLOW जो कि हमारे फ्लूइड मैकेनिक्स का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो इसमें ये जो LAMINAR FLOW है इसका हम पूरा जो है ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे आज की ही इस वीडियो में। तो LAMINAR FLOW आपको पता ही होगा, मैंने बहुत बार डिस्कस किया हुआ है कि LAMINAR FLOW क्या होता है। LAMINAR FLOW होता है अगर हमारे पास फ्लो जो है वो जो है अगर लेयर्स में हो रहा है, मतलब कि अगर हमारे पास फ्लूइड फ्लो जो है इन पाइप, ये हमारे पास एक पाइप है, अगर इसमें फ्लूइड फ्लो जो है in the form of layers हो रहा है तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम LAMINAR FLOW कहते हैं। तो पहले हम डेफिनेशन देखते हैं। A viscous flow, fluid particles move along the straight and parallel paths और लेयर्स। तो मतलब यहाँ पर पैरेलल पाथ्स या लेयर्स में हमारे पास फ्लो होता है। It occurs in the low velocity and viscous force is predominates the inertial force. मतलब क्या होता है, ये जो है LAMINAR FLOW ये लो वेलोसिटी पे होता है, मतलब अगर वेलोसिटी हमारी कम है तो उस वक्त जो है हमारे पास LAMINAR FLOW होता है और यहाँ पर जो है विस्कस फोर्स ज़्यादा होता है, विस्कस फोर्स ज़्यादा होता है as compare to inertial force. तो ये आपको याद रखना है। इसी LAMINAR FLOW को कभी कभार जो है विस्कस फ्लो भी कहा जाता है, इसलिए क्योंकि विस्कस फोर्स यहाँ पर ज़्यादा होती है, विस्कोसिटी मतलब कि विस्कोसिटी ज़्यादा होती है। Laminar flow is also called as viscous, viscous flow, sorry ये फोर्स नहीं है यहाँ पर, इसको विस्कस फ्लो कहा जाता है। Laminar flow is also called as viscous flow. तो यहाँ पर, अ, आपको पता ही है कि LAMINAR FLOW या टर्बुलेंट फ्लो इसको हम कैसे सेपरेट कर सकते हैं, मतलब कि इसको कैसे कह सकते हैं कि हमारा फ्लो जो है वो लैमिनार है या टर्बुलेंट है in case of pipe flow. तो रेनॉल्ड्स नंबर अगर आप देखेंगे तो ये होता है inertial force upon viscous force. और अगर हम देखेंगे पाइप फ्लो के केस में एक्चुअल में ये होता है रेनॉल्ड्स नंबर जो होता है rho V L upon mu के इक्वल होता है। यहाँ पर ये एल जो है ये कैरेक्टरिस्टिक लेंथ होती है, लेकिन अगर हम ये कैरेक्टरिस्टिक लेंथ, लेंथ देखते हैं, characteristic length in case of pipes, तो ये होती है डी के इक्वल। तो ये आपको याद रखना है, कैरेक्टरिस्टिक लेंथ जो होती है in case of pipe flow वो डी के डायमीटर ऑफ the pipe के इक्वल होती है अगर हमारे पास एक सर्कुलर पाइप है। तो यहाँ पर हमारे पास रेनॉल्ड्स नंबर किसके बराबर आ जाता है, rho V D upon mu के इक्वल। तो ये होता है हमारे पास रेनॉल्ड्स नंबर। निकालने का तरीका आपको पता होना चाहिए, रो वी, वी होता है वेलोसिटी, डी होता है डायमीटर और म्यू आपको पता ही है डायनेमिक विस्कोसिटी होती है। तो नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास, अब पाइप फ्लो को हम लैमिनार कब बोलते हैं, ट्रा-, ट्रांजिशन कब बोलते हैं और टर्बुलेंट कब बोलते हैं। तो अगर हमारे पास, उम, रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू 2000 से कम है तो लैमिनार कहते हैं, 2000 से 4000 के बीच में है तो ट्रांजिशन फ्लो कहते हैं, और हमारे पास रेनॉल्ड्स नंबर जो है वो ग्रेटर देन 4000 है तो इसे हम टर्बुलेंट फ्लो कहते हैं। तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए, वैसे आपको ये तो पता ही होंगी। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास एंट्रेंस लेंथ क्या होता है।
एंट्रेंस लेंथ क्या होता है? एंट्रेंस लेंथ के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एंट्रेंस लेंथ क्या होती है हमारे पास? अगर आपने दे, देखा होगा अगर आपने बाउंड्री लेयर थियरी पढ़ी होगी ये अगर हमारे पास एक पाइप है और हम यहाँ से फ्लो कर रहे हैं तो जैसे ही ये जो वाटर है इस पाइप में फ्लो कर जाएगा तो यहाँ पर एक बाउंड्री लेयर फॉर्म होती है और यहाँ से भी एक बाउंड्री लेयर फॉर्म हो जाती है। तो ये बाउंड्री लेयर बाउंड्री लेयर के नीचे जो है वेलोसिटी कम होती है और बाउंड्री लेयर के ऊपर जो है वेलोसिटी मैक्सिमम वेलोसिटी के इक्वल होती है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर कुछ, यहाँ पर जो आ जाता है, यहाँ पर मैक्सिमम वेलोसिटी आ जाती है। तो इस पॉइंट को हम क्या कहेंगे? इस पॉइंट को कहेंगे कि यहाँ पर जो फ्लो है वो फुली डेवलप्ड होता है। मतलब कि जहाँ पर बाउंड्री लेयर खत्म होती है तो वो उसी को हम फुल्ली डेवलप्ड फ्लो कहते हैं। Fully developed flow, fully developed flow. तो पाइप के एंट्रेंस से जहाँ तक हमारा फ्लो जो है वो फुल्ली डेवलप्ड LAMINAR FLOW बन जाएगा तो उसी को हम एंट्रेंस लेंथ कहेंगे। पाइप के स्टार्टिंग से जहाँ तक हमारा फ्लो जो है वो फुल्ली डेवलप्ड हो जाए उसको हम क्या कहते हैं? एंट्रेंस लेंथ। एंट्रेंस लेंथ तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। डेफिनेशन, सीधा डेफिनेशन पूछी जा सकती है कि एंट्रेंस लेंथ हम किसे कहते हैं। तो एंट्रेंस लेंथ क्या होता है? पाइप के स्टार्टिंग से जहाँ तक हमारा फुल्ली डेवलप्ड फ्लो होता है उसी को हम एंट्रेंस लेंथ कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं length of pipe from the entrance up to the point where the flow attains the fully developed velocity profile and remains unaltered beyond is known as entrance length. तो एंट्रेंस लेंथ क्या होती है? एंट्रेंस ऑफ पाइप से जहाँ पर वेलोसिटी फुल्ली डेवलप्ड होती है तो उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम एंट्रेंस लेंथ कहते हैं। इसके बाद आ जाते हैं LAMINAR FLOW के केस में एंट्रेंस लेंथ क्या होता है। LAMINAR FLOW के केस में entrance length required to establish fully developed laminar flow. अगर हमें LAMINAR FLOW देखना है तो LAMINAR FLOW के लिए हमारे पास एंट्रेंस लेंथ अपॉन डी, ये फार्मूला आपको याद रखना है। एंट्रेंस लेंथ अपॉन डी जो हो वो 0.07 रेनॉल्ड्स नंबर के इक्वल होती है। मतलब कि अगर आपको entrance length in laminar flow पूछा जाए तो आपको याद रखना है 0.07 आर ई इंटू डी के इक्वल हमारे पास एंट्रेंस लेंथ होती है in case of laminar flow. बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है, याद रखना है आपको, एंट्रेंस लेंथ 0.07 आर ई डी। मतलब कि अगर हमें LAMINAR FLOW के केस में देखना है, अगर यहाँ पर फुली डेवलप्ड LAMINAR FLOW है तो ये एंट्रेंस लेंथ जो होगी ये होगी हमारे पास 0.07 R E into D. D is the diameter of pipe and R E is the Reynolds number. तो नेक्स्ट आ जाते हैं टर्बुलेंट फ्लो के केस में अगर हमें देखना है कि एंट्रेंस लेंथ कितनी होती है तो L E divide by D जो है वो 50 के इक्वल होती है। मतलब कि एंट्रेंस लेंथ जो है वो हमारे पास टर्बुलेंट फ्लो के केस में क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी 50 इंटू डी। डी को इस साइड लेके जाएँगे तो 50 डी हमारे पास जो है entrance length in case of turbulent flow आ जाएगी। तो ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है एंट्रेंस लेंथ के बारे में। तो एंट्रेंस लेंथ के बारे में दो ही एक तो डेफिनेशन पता होनी चाहिए जहाँ पर जो है एंट्रेंस से जहाँ तक हमारा जो है वेलोसिटी फुली डेवलप्ड वेलोसिटी ना बन जाए उसी को हम एंट्रेंस लेंथ कहते हैं। तो लेमिनार के लिए जो है L E divide by D होता है 0.07 आर ई के इक्वल, और टर्बुलेंट फ्लो के केस में L E divide by D जो है एंट्रेंस लेंथ अपॉन डी जो है वो 50 के इक्वल होती है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास जो कि इंपॉर्टेंट है। अब हमारे पास इंपॉर्टेंट चीजें आ रही है यहाँ पर। फ्लो थ्रू पाइप्स के केस में हम देखेंगे कि LAMINAR FLOW के केस में कुछ कुछ चीज़ें पढ़नी होती है। एक होता है शेयर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन हमें पढ़ना होता है, दूसरा होता है वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन हमें पढ़ना होता है, और दो तीन फार्मूले इंपॉर्टेंट पढ़ने होते हैं। तो यहाँ पर दो केसेस हम पढ़ते हैं, एक तो पढ़ते हैं फ्लो थ्रू पाइप्स, दूसरा पढ़ते हैं flow through parallel plates, fixed parallel plates के बीच में जब फ्लो होगा उस केस में देखते हैं, और हम देखते हैं फ्लो थ्रू पाइप्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास जो है shear stress distribution flow through pipes जब होता है, शेयर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला आ जाता है minus D P by D X into R by two. तो यह चीज आपको याद रखनी है। पहली बात shear stress distribution minus D P by D X R by two. तो यहां पर हम क्या देखते हैं, ये एक्स क्या होता है, अगर हम यहां से यहां देख रहे हैं, यहां से यहां देख रहे हैं कि कितना, कितना शेयर डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, तो इसी को हम इसी डायरेक्शन को एक्स लेके चलते हैं। और आर क्या होता है हमारे पास, अगर ये सेंटर ऑफ द पाइप है, सेंटर ऑफ द पाइप से इस साइड भी हम आर को मेजर कर सकते हैं, इस साइड भी आर को मेजर कर सकते हैं। मतलब कि हम आर को मेजर कहां से करते हैं, सेंटर ऑफ द पाइप से मेजर करते हैं। तो ये दो चीजें आपको यहां पर याद रखनी है। एक्स क्या है, एक्स होता है in direction of length of the pipe, और आर क्या होता है, सेंटर के ऊपर भी मेजर कर सकते हैं और सेंटर के नीचे भी मेजर कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं शेयर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आर जो है ये सेंटर ऑफ पाइप से एज की तरफ कैलकुलेट करते हैं, मतलब कि आर हम यहां से यहां कैलकुलेट करेंगे या फिर यहां से यहां कैलकुलेट करेंगे। तो ये चीज आपको याद रखनी है। यहां पर ये जो दिखा रहा है D P by D X के साथ जो नेगेटिव साइन है, इस नेगेटिव साइन का मतलब होता है कि प्रेशर जो है इन डायरेक्शन ऑफ फ्लो, अगर यहां से यहां फ्लो हो रहा है, यहां पर प्रेशर ज्यादा होगा और यहां पर प्रेशर कम होगा। मतलब कि अगर हम इन डायरेक्शन ऑफ फ्लो देखेंगे तो प्रेशर हमारा जो है वो डिक्रीज होता है इन डायरेक्शन ऑफ फ्लो, इसीलिए यहां पर नेगेटिव साइन दिया हुआ है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। Tau is equal to zero, अगर हमें शेयर स्ट्रेस देखना है कि जीरो कब होगा, अगर हम आर को जीरो पुट करेंगे तो हमारा जो है शेयर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन वो जीरो आ जाएगा। मतलब कि अगर हम यहां पर इसको जीरो करेंगे, zero multiplied by anything is zero, तो tau is equal to zero आ जाएगा। आर कहां पर जीरो होगा, आर सेंटर पे जीरो होगा। तो यहां पर आपको याद रखना है, अगर हमें शेयर स्ट्रेस देखना है सेंटर ऑफ द पाइप पे, तो वहां पर शेयर स्ट्रेस कितना होगा, वहां पर जीरो होगा, क्योंकि आर जब हम जीरो रखेंगे मतलब कि हम नहीं, नहीं यहां जाएंगे नहीं यहां जाएंगे, आर यहां पर आ जाएगा जीरो, तो हमारे पास शेयर स्ट्रेस अगर देखना है तो वो पाइप के सेंटर में जीरो होगा।
At the centre of pipe tau is equal to zero. अब tau is equal to maximum, अगर हमें टाउ देखना है कि मैक्सिमम कितना होगा, टाउ मैक्सिमम तब होगा जब हमारे पास आर जो है कैपिटल आर के इक्वल आ जाएगा। ये आर जो है यहाँ से यहाँ मेजर करेंगे तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, अगर हम पाइप का रेडियस are मानेंगे, टोटल पाइप का रेडियस, तो ये हमारे पास कैपिटल आर आ जाएगा। अगर हम यहाँ पर कैपिटल आर दे वैल्यू रखेंगे तो हमारे पास टाउ की वैल्यू जो है टाउ मैक्स के इक्वल आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टाउ की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, minus D P by D X capital R upon two, मतलब कि आर क्या है हमारे यहाँ पर, ये पाइप का रेडियस है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैक्सिमम वैल्यू जो है R is equal to R पे होगी, that is at the pipe wall, मतलब कि यहाँ से भी देख सकते हैं और यहाँ से भी देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से भी स्मॉल आर कैपिटल आर के अगर हम इक्वल रखेंगे तो यहाँ पर भी मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी। तो इसीलिए जो है, और देख सकते हैं आप tau varies linearly with R, तो टाउ जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू are है, tau is directly proportional to R, तो ये लीनियरली वेरी कर रहा है आर के साथ। इसीलिए अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर हम, हमने क्या देखा, हमने सेंटर पे देखा जीरो है और हमने देखा कि लीनियरली वेरी कर रहा है और वॉल्स पे मैक्सिमम है, तो वॉल्स पे मैक्सिमम होगी वैल्यू और लीनियरली वेरी कर रहा है तो स्ट्रेट लाइन से हम दिखा रहे हैं। तो ये होता है हमारे पास शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन। तो शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में आपसे दो तीन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो लीनियरली करता है वेरी विथ are, तो पहला ही पॉइंट। शियर स्ट्रेस जो है वो जीरो होता है अगर हम सेंटर ऑफ पाइप पे देखेंगे तो वो जीरो होता है, और शियर स्ट्रेस जो है मैक्सिमम होता है एट पाइप वॉल। तो यहाँ पर हम शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन की डायग्राम देख सकते हैं। शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन पाइप के सेंटर पे कितना होता है, जीरो होता है, और वाल्व्स पे कितना होता है वो मैक्सिमम होता है। तो मैक्सिमम वैल्यू भी आपको याद रखनी है, कैपिटल आर हमें रखना है, तो टाउ मैक्सिमम की value minus D P by D X R by two के इक्वल आ जाएगी, और टाउ जो है लीनियरली वेरी करता है विथ रेस्पेक्ट टू are. तो ये होता है हमारे पास शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट है वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन। किस केस में, तो पाइप फ्लो के केस में हम वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे। तो वेलोसिटी के लिए भी आपको फार्मूला याद रखना है, फार्मूले आपको याद ही रखने हैं क्योंकि ये फार्मूले जो है इनकी डेरिवेशन बहुत ही लंबी हो जाएगी, तो वो आपको याद नहीं रखना है ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू के व्यू से। अगर आपको डेरिवेशन भी देखनी है तो कुछ दिनों बाद जो मैं है डेरिवेशन की वीडियोस भी लेके आऊँगा, लेकिन यहाँ पर आपको याद ही रखनी पड़ेगी। तो ये जो है वेलोसिटी अगर हम देखेंगे तो वेलोसिटी किसके इक्वल होती है, one upon four mu minus D P by D X R square minus R square. तो यहाँ पर भी आर आपको पता ही है, आर हम कहाँ से मेजर करते हैं। अगर हमारे पास ये पाइप है तो पाइप के सेंटर से जो है हम आर को मेजर करते हैं, स्मॉल are को मेजर करते हैं। तो अगर हम यहाँ पर कैपिटल आर को कॉमन लेके आएँगे तो यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, one by four mu minus D P by D X R square into one minus R square by R square, small R square by R square. तो ये भी हमारा फार्मूला बन सकता है। अब अगर देखेंगे हमें कि मैक्सिमम वेलोसिटी कहाँ पर होगी हमारी, तो मैक्सिमम वेलोसिटी अगर हमें देखनी है, मैक्सिमम वेलोसिटी हमारी तब होगी अगर हम इस आर को जीरो के इक्वल रख देंगे, ताकि यहाँ पर जो है हमें कुछ माइनस ना करना पड़े इसमें। अगर हम इसमें कुछ माइनस नहीं करेंगे तो हमारी वैल्यू जो है वो मैक्सिमम रहेगी। One minus zero is equal to one, तो ये वन आ जाएगा। तो हमारे पास मैक्सिमम वेलोसिटी जो है one by four mu minus D P by D X R square into one आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम आर को जीरो रखेंगे, मतलब कि सेंटर ऑफ पाइप पे, सेंटर ऑफ पाइप पे हमारे पास मैक्सिमम वेलोसिटी निकल के आ जाएगी। तो ये आपको याद रखना है कि सेंटर ऑफ पाइप पे हमारे पास वेलोसिटी जो है वो मैक्सिमम होती है। ये आपने देखा भी होगा, वैसे हमने पढ़ा भी है, क्योंकि वाल्व्स जो है जहाँ, जहाँ पर वाल्व्स पे शियर स्ट्रेस सबसे ज़्यादा होता है, उस शियर स्ट्रेस की वजह से ये जो है, जो इसके साथ अटैच्ड होगा वाटर, तो वो फ्लो कम करेगा क्योंकि इस पे फ्रिक्शन ज़्यादा आ जाएगी। तो फ्रिक्शन ज़्यादा आएगी, आ जाएगी यहाँ पर, यहाँ पर भी फ्रिक्शन ज़्यादा आ जाएगी, यहाँ पर थोड़ी कम आ जाएगी, यहाँ पर थोड़ी कम आ जाएगी। अगर आपने देखा भी होगा तो हमने पहले भी देखा हुआ है कि सेंटर पे जो है वो वेलोसिटी ज़्यादा होती है। तो ये आप याद रखना, अगर हम आर को ज़ीरो रखेंगे मतलब कि सेंटर ऑफ the pipe, तो वहाँ पर वेलोसिटी जो है मैक्सिमम हो जाएगी। नेक्स्ट आ जाते हैं मिनिमम वेलोसिटी अगर हमें देखनी है, मिनिमम, मिनिमम वेलोसिटी कहां पर होगी, अगर हम आर को आर के इक्वल रखेंगे, मतलब कि आर को आर के इक्वल रखेंगे, यहां पर कैपिटल आर के इक्वल रखेंगे, तो यहां पर जो है वेलोसिटी जो है वो मिनिमम होगी क्योंकि यहां पर जो है फ्रिक्शन सबसे ज्यादा होगी। तो यह यहां पर आप देख सकते हैं अगर हम आर को आर के इक्वल रखेंगे, यहां पर अगर हम स्मॉल are को कैपिटल आर के इक्वल रखेंगे तो यहां पर R square minus R square आ जाएगा, तो ये हमारे पास जीरो के इक्वल आ जाएगा। Zero into anything is equal to zero, तो हमें नेट वेलोसिटी जो है वो जीरो के इक्वल आ जाएगी अगर हम आर को आर के इक्वल पुट करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम कैपिटल स्मॉल are को कैपिटल आर के भी इक्वल पुट करेंगे, मतलब कि हम वाल पे देख रहे हैं कि वाल पे हमारे पास वेलोसिटी क्या होगी, तो वो आ जाएगी R square minus R square, वो जीरो के इक्वल आ जाएगी, तो हमारे पास नेट वेलोसिटी भी जीरो के इक्वल आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मिनिमम वेलोसिटी जो है वो कहाँ पर होती है, पाइप वाल पे होती है। पाइप के वाल पे आपको याद रखना है कि मिनिमम वेलोसिटी होती है और we velocity varies parabolically with R. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वेलोसिटी जो है, वेलोसिटी are के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, आपको पता ही होगा वेलोसिटी are के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो हमारे पास वेलोसिटी जो है पैराबोलिकली वेरी करेगी। जब भी हमारे पास स्क्वायर होता है तो वहाँ पर पैराबोलिक वेरिएशन होती है। तो इसीलिए आप देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं वाल्व पे हमारे पास ज़ीरो है वेलोसिटी, वाल्व पे ज़ीरो है, और मैक्सिमम वेलोसिटी हमने कहाँ पर देखा था, सेंटर पे देखा था, और वेरी कैसे कर रही है, पैराबोलिकली वेरी कर रही है, तो ऐसे पैराबोलिक आ जाएगा। तो ये होती है हमारे पास वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन। और हमने जो पीछे देखा था अभी, तो वो होती है shear stress distribution. Shear stress distribution क्या होती है, वो लीनियरली वेरी करती है और ज़ीरो होती है सेंटर पे और मैक्सिमम होती है वाल्व पे। यहाँ पर जो है वेलोसिटी ज़ीरो होती है वाल्व पे और मैक्सिमम होती है सेंटर पे। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट, अगर हमें यू देखना है, कहीं पर भी वेलोसिटी देखनी है, वो होती है maximum velocity one minus R square by R square. तो ये आपको याद रखना है, क्योंकि अगर हम देखेंगे यहाँ पर भी इस फार्मूले को हम कहाँ से डिराइव कर सकते हैं, इस फार्मूले को हम यहाँ से भी डिराइव कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास मैक्सिमम वेलोसिटी इसके इक्वल आ जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं मैक्सिमम वेलोसिटी यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू, इसको हम मैक्सिमम वेलोसिटी भी रख सकते हैं। तो u किसके इक्वल आ जाएगा, u maximum one minus R square by R square. तो यही पे मैंने यहाँ पर लिखा है कि वेलोसिटी अगर हमें किसी पॉइंट पे देखनी है तो ये होती है maximum velocity into one minus R square by R square. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस के बेसिस पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट जो I S Y S के एग्जाम्स होते हैं, तो इस पॉइंट पे बेसिस पे आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो नेक्स्ट ये जो पॉइंट है ये आपको डायरेक्टली याद रखना है, क्योंकि ये पूछा भी जा सकता है। मैक्सिमम वेलोसिटी जो है टू टाइम्स एवरेज वेलोसिटी के इक्वल होती है। तो मैक्सिमम वेलोसिटी कहाँ पर कितनी होती है, टू टाइम्स एवरेज वेलोसिटी, या फिर आप ऐसे भी याद रख सकते हैं maximum velocity upon average velocity is equal to two, इसको यहाँ लेके आएँगे। और एवरेज वेलोसिटी अगर आपको देखनी है, एवरेज वेलोसिटी हमारे पास किसके इक्वल होती है, one one upon thirty two mu minus D P by D X into D square के इक्वल हमारे पास एवरेज वेलोसिटी होती है। तो ये कुछ चीज़ें ये है जो आपको फार्मूले याद रखने हैं। ज़्यादातर आपको इस ये जो डायग्राम मैंने यहाँ पर दिखाई हुई है इसी के बेस पे आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकते हैं। और ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, maximum velocity two times average velocity के इक्वल होती है अगर हम पाइप फ्लो का केस देख रहे हैं। तो इसके बाद हमारे पास जो है पैरेलल प्लेट का केस भी आ जाएगा, तो वहां पर थोड़ा डिफरेंट होता है। नेक्स्ट आ जाते हैं Hagen Poiseuille's equation for viscous flow. तो हेगन पोसिल्स इक्वेशन में क्या बोला गया है, तो डिस्चार्ज हमारे पास, डिस्चार्ज के लिए अगर आपको फार्मूला याद रखना है तो डिस्चार्ज के लिए आप फार्मूला याद रख सकते हैं pi by one twenty eight mu minus D P by D X raise to power D four. तो ये मैंने यहाँ पर क्यों रखा है, इसके बेस पे ऑब्जेक्टिव मैंने देखे हैं। डिस्चार्ज जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है म्यू के, और डिस्चार्ज जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है फोर्थ पावर ऑफ डायमीटर के। तो ये दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मैंने देखे हुए हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पर इसको इंट्रोड्यूस किया है कि डिस्चार्ज का फार्मूला क्या होगा हमारे पास। डिस्चार्ज का फार्मूला होता है pi by 128 mu minus D P by D X D raised power four. तो डिस्चार्ज जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है फोर्थ पावर ऑफ डायमीटर, और डिस्चार्ज जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है कोएफिशिएंट ऑफ डायनेमिक विस्कोसिटी के। तो ये दो चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी है, और डिस्चार्ज का फार्मूला अगर आप ये याद रखोगे तो ये आप खुद से डिराइव कर सकते हैं, क्योंकि डायमीटर जो है ट्वाइस रेडियस के इक्वल होता है। तो यहाँ पर मैं दिखा भी दूंगा कि ये फार्मूला हम इससे कैसे डिराइव कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको पता ही है डायमीटर जो है वो किसके इक्वल होता है, टू टाइम्स रेडियस के इक्वल होता है। तो अगर हम pi by one twenty eight mu minus D P by D X और डायमीटर की जगह जगह लिखेंगे ट्वाइस रेडियस, तो ट्वाइस रेडियस मतलब कि twice raised power four, two into two into two into two R raised power four, ऐसे हम लिख सकते हैं, क्योंकि डायमीटर जो है टू टाइम्स रेडियस होता है तो टू का पावर आ जाएगा फोर टाइम्स। तो अगर हम इसको यहाँ से कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्सटी फोर, ये आ जाएगा थर्टी टू, ये आ जाएगा सिक्सटीन और ये आ जाएगा एट। तो इसी के बेस पे pi upon eight mu D P by D X R raised power four, pi upon eight mu D P by D X R raised power four के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मीन वेलोसिटी जो है मैक्सिमम वेलोसिटी अपॉन टू, मैंने अभी आपको बताया एवरेज वेलोसिटी जो है मैक्सिमम वेलोसिटी अपॉन टू के इक्वल होता है, या मैक्सिमम वेलोसिटी जो है टू टाइम्स एवरेज वेलोसिटी होता है। और आपको ये पॉइंट भी याद रखना है कि अगर हमें किसी लोकल वेलोसिटी को एवरेज वेलोसिटी के इक्वल करना होता है तो उस वक्त रेडियस क्या होता है, ये होता है R by under root two, मतलब कि zero point seven zero seven R के इक्वल होता है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास प्रेशर डिफरेंस। प्रेशर डिफरेंस अगर हमें देखना है इनकेस ऑफ पाइप फ्लो, ये अभी हम पाइप फ्लो ही पढ़ रहे हैं। पाइप फ्लो अगर हम देखेंगे यहाँ से यहाँ तक प्रेशर डिफरेंस क्या होता है, P one minus P two, तो ये होता है P one minus P two किसके इक्वल होता है, thirty two mu V L upon D square, thirty two mu V L upon D square. यहाँ पर ये याद रखना है ये एवरेज वेलोसिटी होती है। तो प्रेशर डिफरेंस अगर हमें दो पॉइंट्स के बीच में देखना है पाइप फ्लो के केस में, पाइप फ्लो के केस में अगर हम इन दो पॉइंट्स के बीच में जो है प्रेशर डिफरेंस देखना है तो ये होती है इन दो पॉइंट्स के बीच में लेंथ क्या है और वी है एवरेज वेलोसिटी हमारी क्या है और डी जो है डायमीटर ऑफ the pipe आपको पता ही है। ये होती है प्रेशर डिफरेंस। इसी के बेस पे हम हेड लॉस निकालते हैं। हेड लॉस के लिए हमें क्या करना होता है, अगर हम रो जी से इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास हेड लॉस का फार्मूला निकल के आ जाता है। इसी फार्मूले के बेस पे हमें अगर हम अगर रो जी से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास हेड लॉस के इक्वल आ जाएगा। तो इस प्रेशर डिफरेंस का जो है यूनिट जो होगा वो होगा पास्कल, लेकिन इस हेड लॉस का यूनिट जो होगा वो मीटर में होगा। तो ये पॉइंट भी पूछे गए हैं ऑब्जेक्टिव पॉइंट में।
हेड लॉस का फार्मूला जो है वो मीटर में आ जाएगा और प्रेशर डिफरेंस का जो है वैल्यू वो पास्कल्स में आ जाएगा। <clears throat> तो ये दो चीजें आपको याद रखनी है। इसके बाद आ जाते हैं सेम टू सेम फार्मूले, इसी तरह के फार्मूले जो है वो flow between the two fixed parallel plates के, flow between two fixed parallel plates, मतलब कि यहाँ पर हमारे पास दो प्लेट्स है तो ये फिक्स किए हुए हैं हमने, एक ही जगह पर रखे हुए हैं। इन दो के बीच में जो है वो बी विड्थ है, मतलब कि इन दो के बीच में, उम, जो है जहाँ पर फ्लो हो रहा है उसकी विड्थ जो है वो बी है। और यहाँ पर हम वाई कहाँ से कैलकुलेट करते हैं ये आपको याद रखना है। वाई हम जो लोअर प्लेट है वहाँ से कैलकुलेट करते हैं और एक्स जो है इन डायरेक्शन ऑफ फ्लो देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टाउ की वैल्यू, शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन फिर से हम देखेंगे। तो यहाँ पर शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला क्या होता है, one upon two minus D P by D X B minus two Y. वहाँ पर हमारे पास क्या होता था आर बाई टू के इक्वल, लेकिन यहाँ पर बी माइनस टू वाई के इक्वल होता है। तो नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास बी क्या होती है, इन दो प्लेट्स के बीच में विड्थ कितनी है, और टू वाई क्या होता है, वाई को हम कैलकुलेट कहाँ से करते हैं, वाई को हम कैलकुलेट करते हैं लोअर प्लेट से। तो यहाँ पर अब अगर हमें मैक्सिमम शियर स्ट्रेस देखना है, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कहाँ पर होता है, at y is equal to zero. अगर हम वाई को जीरो लेके चलेंगे, मतलब कि यहाँ पर हम देखेंगे वाई को, मतलब कि हम ऊपर नहीं जाएँगे, यहाँ पर ही देखेंगे हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी। अगर हम वाई, अगर हमने वाई को जीरो रख दिया तो यहाँ पर हमारे पास one by two y, one by two minus D P by D X into B आ जाएगा, तो minus one by two D P by D X into B आ जाएगा हमारे पास शियर स्ट्रेस। और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस अगर हम y को b के इक्वल रखेंगे, तो y को अगर हम b के इक्वल रखेंगे तो यह आ जाएगा b minus two B, b minus two B, तो ये वो भी माइनस बी के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास पॉजिटिव में आ जाएगा one by two D P by D X into B के इक्वल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैक्सिमम शियर स्ट्रेस या तो यहाँ पर होगा या फिर यहाँ पर होगा। और ह-, अगर हमें मिनिमम शियर स्ट्रेस देखना है कि मिनिमम शियर स्ट्रेस कहाँ पर होगा, अगर हम y को b by two के इक्वल रखेंगे, y को b by two के इक्वल रखेंगे, मतलब कि यहाँ पर y को जो है b by two के इक्वल रखेंगे, b by two के इक्वल रखेंगे तो टू टू कैंसिल आ जाएगा, हमारे पास b minus B के इक्वल आ जाएगा, b minus B zero के इक्वल आ जाएगा, तो यहाँ पर टाउ की वैल्यू जो है वो जीरो ही आ जाएगी। तो हमारे पास मिनिमम शियर स्ट्रेस जो है वो b by two, b by two कहाँ पर है, b by two कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर सेंटर पे आ जाएगा b by two, क्योंकि b by two जो है वो सेंटर पे आ जाएगा। तो b by two जब हम रखेंगे तो टाउ की वैल्यू जीरो आ जाएगी एट the centre. तो यहाँ पर tau varies linearly with y, तो टाउ जो है लीनियरली वेरी करेगा y के साथ।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो सेम टू सेम आ जाएगा, जैसे हमारे पास पाइप फ्लो के केस में हमने देखा था वहाँ वैसा ही यहाँ पर भी आ जाएगा। टाउ की वैल्यू जो है जीरो आ जाएगी कहाँ पर, सेंटर पे, और मैक्सिमम कहाँ पर आ जाएगी, वॉल्स पे मैक्सिमम आ जाएगी। और लीनियरली वेरी कर रहा है तो लीनियर वेरिएशन यहाँ पर दिखेगी। तो ये था हमारे पास शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन जब हम फिक्स्ड पैरेलल प्लेट्स को देख रहे हैं। इसके बाद आ जाते हैं ऐसे ही वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर भी देखनी है हमें, वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन किसके इक्वल आ जाएगी। तो वेलोसिटी के लिए फार्मूला हमारे पास one upon two mu minus D P by D X B Y minus Y square. तो बी है, बी आपको विड्थ बिटवीन द प्लेट्स आपको पता ही है। वाई हम कहाँ से मेजर करते हैं, हम लोअर प्लेट से वाई को मेजर करते हैं ऊपर की तरफ। तो अगर हमें u is equal to u minimum, मतलब कि मिनिमम वेलोसिटी हमारे पास कहाँ पर होगी, तो वो कहाँ पर होगी, या तो y is equal to zero रखेंगे तो हमारे पास वेलोसिटी जीरो आ जाएगी। तो यहाँ पर आप दे, देख सकते हैं अगर हम y को जीरो रखेंगे, b इंटू जीरो आ जाएगा जीरो, माइनस जीरो स्क्वायर आ जाएगा जीरो, जीरो माइनस जीरो आ जाएगा जीरो, इसको जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास वेलोसिटी जो है वो जीरो के इक्वल आ जाएगी। या हम b, y को b के इक्वल रखेंगे, या तो यहां पर देखेंगे वेलोसिटी जीरो आ गई वेलोसिटी यहां पर, या तो b is equal to y के इक्वल रखेंगे। तो यहां पर अगर हम देखेंगे y को b के इक्वल रखा, y को अगर b के इक्वल रखा तो ये आ जाएगा b into b minus b square, ये भी b square आ जाएगा, ये भी b square, b square minus b square zero के इक्वल आ जाएगा, zero into anything is equal to zero, तो हमारे पास वेलोसिटी जो है वो जीरो आ जाएगी। मतलब कि यहाँ पर भी देखेंगे तो वेलोसिटी जीरो आ जाएगी, यहाँ पर भी देखेंगे तो वेलोसिटी हमारे पास जीरो आ जाएगी। इसके बाद आ जाते हैं मैक्सिमम वेलोसिटी हमारे पास कहाँ पर आ जाएगी। मैक्सिमम वेलोसिटी कहाँ पर आ जाएगी, जब हमारे पास y की इक्वल, y की वैल्यू b बाई टू के इक्वल रखेंगे। तो अगर हम y को b बाई टू के इक्वल रखेंगे तो हमारे पास ये क्या आ जाएगा, b into b by two मतलब b square by two minus b square by four. जब b by two रखेंगे तो b स्क्वायर बाई फोर आ जाएगा। जब हम उसको कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास maximum velocity one upon eight mu minus d p by d x raise to power, raise to power b square आ जाएगा। तो मैक्सिमम वेलोसिटी हमारे पास कहाँ पर आ गई, जहां पर y is equal to b by two आ जाएगा, मतलब कि हमारे पास सेंटर पे y b by two कहाँ पर होगी, सेंटर पे। तो सेंटर पे मतलब कि वेलोसिटी जो है वो हमारे पास मैक्सिमम आ जाएगी। U varies parabolically with y, तो u आप देख सकते हैं y के साथ पैराबोलिकली वेरी कर रहा है, मतलब कि स्क्वायर यहाँ पर दिखा रहा है, तो पैराबोलिक वेरिएशन यहाँ पर भी होगा। तो मैक्सिमम मिनिमम वेलोसिटी जो है वो हमारे पास पर प्लेट्स के नज़दीक होगा जीरो और जीरो, और मैक्सिमम वेलोसिटी कहाँ पर होती है हमारे पास, वो सेंटर पे होती है, मतलब कि बी बाई टू पे हमारे पास मैक्सिमम वेलोसिटी होती है। और मैक्सिमम वेलोसिटी जो है वो three by two times average velocity होती है। अभी हमने देखा था पाइप फ्लो के केस में वहां पर टू टाइम्स एवरेज वेलोसिटी होती थी, लेकिन यहाँ पर मैक्सिमम वेलोसिटी जो है three by two times average velocity होती है। ये या आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, maximum velocity one point five times एवरेज वेलोसिटी के इक्वल होती है। तो ये याद रखना है। पाइप फ्लो के केस में क्या था, टू टाइम्स एवरेज वेलोसिटी, लेकिन जो हमारे पास पैरेलल प्लेट्स जो है, फिक्स्ड पैरेलल प्लेट्स, उसके केस में 1.5 टाइम्स एवरेज वेलोसिटी होती है या three by two times average velocity होती है। और एवरेज वेलोसिटी का formula one upon twelve mu minus D P by D X B square के इक्वल होता है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास, यही फार्मूले के बेस पे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और डिस्चार्ज का फार्मूला हमने देखा था, डिस्चार्ज का फार्मूला हमने देखा था जब हमने पाइप फ्लो में देखा था, तो ऐसा ही फार्मूला था कुछ, one divide by one twenty eight mu minus D P by D X D raised power four के इक्वल था, लेकिन यहाँ पर one upon twelve mu minus D P by D X B की पावर क्यूब, क्यूब है यहाँ पर। तो डिस्चार्ज जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू म्यू है और डिस्चार्ज जो है directly proportional to B cube है। वहाँ पर किसके इक्वल, किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, डी रेज्ड पावर फोर के इक्वल था, लेकिन यहाँ पर बी क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। और हेड लॉस जो वहाँ पर था ट्वेल्व म्यू, वहाँ पर क्या था थर्टी टू म्यू, लेकिन यहाँ पर क्या है twelve mu V L divide by rho G B square. यहाँ पर ये जो वेलोसिटी है ये एवरेज वेलोसिटी है और लेंथ ऑफ द पाइप जो, जो दो पाइप्स के बीच में हम देख रहे हैं, जो दो पॉइंट्स के बीच में देख रहे हैं, उन दो पॉइंट्स के बीच में हमारे पास लेंथ कितनी है, मतलब कि अगर हम यहाँ पर देखेंगे, अगर हम यहाँ से यहाँ तक देख रहे हैं, इन दो पॉइंट्स के बीच में हमारे पास लेंथ ऑफ द पाइप क्या है उसे हम लेंथ लेंगे, और v जो है ये एवरेज वेलोसिटी होती है, और b आपको पता ही है दो प्लेट्स के बीच में जो विड्थ होती है उसी को हम कहते हैं, और बाकी आपको पता ही है प्रेशर ड्रॉप जो है वो भी twelve mu V L by B square आ जाएगा। और अगर हम इसी को रो जी से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हेड लॉस आ जाएगा। तो इसका पास्कल्स में दिया होगा यूनिट और इसका मीटर में दिया होगा, हेड लॉस का मीटर्स में होता है और प्रेशर ड्रॉप का पास्कल्स में होता है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद जो है एक छोटा सा टॉपिक है momentum correction factor and kinetic energy correction factor. तो मोमेंटम करेक्शन फैक्टर की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए और कुछ एक दो वैल्यूज आपको पता होनी चाहिए। तो मोमेंटम करेक्शन फैक्टर क्या होता है हमारे पास, इसको हम बी बीटा से डिनोट करते हैं। ये होता है momentum per second based on the actual velocity upon momentum per second based on the average velocity. मतलब कि ये हम क्यों निकालते हैं, इसलिए निकालते हैं क्योंकि हमारे पास जो है एक्चुअल वेलोसिटी डिफरेंट होती है और एवरेज वेलोसिटी हर एक पॉइंट पे अलग-अलग होती है। मतलब ये आप देख सकते हैं हमारे पास अगर पाइप है, मैंने अभी आपको दिखाया, पाइप में जो है वेलोसिटी कुछ ऐसे वेरी करती है। मतलब कि अगर हम यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर एक्चुअल वेलोसिटी कुछ अलग होगी, यहाँ पर कुछ एक्चुअल वेलोसिटी अलग होगी और मैक्सिमम वेलोसिटी जो है वो अलग होती है। मैक्सिमम वेलोसिटी की वैल्यू अलग होती है और एवरेज वेलोसिटी, ये जो एक्चुअल वेलोसिटीज होती है ये अलग होती है। इसीलिए हम क्या करेक्शन फैक्टर निकालते हैं। तो यही होता है momentum per second based on the actual velocity divide by momentum per second based on the average velocity. Actual velocity upon average velocity आपको याद रखना है मोमेंटम पर सेकंड। तो इसकी वैल्यू क्या होती है, U square D A divide by A V square. U होता है लोकल वेलोसिटी, मतलब कि एक्चुअल वेलोसिटी जिसको हम कहेंगे, और वी होता है हमारे पास एवरेज वेलोसिटी क्या होती है। और बीटा की वैल्यू आपको याद रखनी है 1.33 होता है। अगर हम laminar flow in circular pipes देखेंगे, लेमिनार फ्लो अगर सर्कुलर पाइप्स में देखेंगे तो इसकी वैल्यू फोर बाई थ्री के इक्वल होती है या फिर 1.33 के इक्वल होती है। और 1.2 होता है laminar flow in parallel plates. अगर हम पैरेलल प्लेट्स का देखेंगे लेमिनार फ्लो तो उसके केस में बीटा की वैल्यू जो है मतलब कि मोमेंटम करेक्शन फैक्टर 1.2 के इक्वल होती है। तो ज़्यादातर आप ये याद रखना laminar flow in circular pipes 1.33 के इक्वल होती है। इसके बाद आ जाता है kinetic energy correction factor alpha. Alpha से डिनोट किया जाता है। ये भी होता है kinetic energy based on actual velocity upon kinetic energy per second based on the average velocity. यहाँ पर भी एक्चुअल अपॉन एवरेज ही आपको याद रखना है। वहां पर मोमेंटम पर सेकंड है, यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी पर सेकंड है। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू जो है U cube D A divide by A V cube, और यू जो है ये होती है लोकल वेलोसिटी या फिर एक्चुअल वेलोसिटी, और वी जो है ये होती है एवरेज वेलोसिटी। और अल्फा की वैल्यू जो है वो 2 होती है for laminar flow in the circular pipes. Laminar flow in circular pipes के केस में अल्फा जो है काइनेटिक एनर्जी करेक्शन फैक्टर ये जो है ये 2 के इक्वल होती है, और इसी की वैल्यू जो है 1.543 होती है laminar flow in parallel plates के केस में। तो ये कुछ चीज़ें थी जो आपको याद होनी चाहिए ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से। तो दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Civil Engineer FBH को। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching the video.